Hello students, welcome to Arrowmite channel. आज हम साइंस का चैप्टर नंबर फोर पढ़ेंगे जो है Current Electricity and Magnetism. अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप हमसे कोई अपडेट मिस ना करें। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो चलिए शुरू करते हैं। क्या आपको याद है कि एक एटम में पॉजिटिवली चार्ज्ड Protons और नेगेटिवली चार्ज्ड Electrons का नंबर बराबर होता है? तो जब एटम्स में चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं तो फिर हमारे आसपास के ऑब्जेक्ट्स पर कोई चार्ज क्यों नहीं होता? असल में हमारे आसपास के ऑब्जेक्ट्स में काफी Electrical charge होता है। जब एक ग्लास रॉड को सिल्क क्लॉथ के साथ रब किया जाता है तो क्या होता है? ऑब्जेक्ट्स को चार्ज कैसे मिलता है? और स्टैटिक और Moving charges में क्या फर्क होता है? Moving charges एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट तक ट्रांसफर होते हैं और ये नेगेटिवली चार्ज्ड होते हैं। इस मूवमेंट के लिए Electrons पार्टिकल्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे पानी ऊपर से नीचे फ्लो करता है, क्या हम इस नेगेटिव चार्ज को इस तरह फ्लो करवा सकते हैं? आपने सीखा होगा कि एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए फोर्स की जरूरत होती है। वैसे ही हम Current Electricity तब पाते हैं जब Electrons को कंडक्टर में फ्लो करने के लिए मजबूर किया जाता है। Current Electricity काफी फैसिनेटिंग है। सोचिए, एक बिजली का झटका एक क्लाउड से जमीन तक एक सेकंड में पहुंचता है। फिर भी हमारे नर्व्स में जो छोटी-छोटी इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स फ्लो करते हैं वही हमें सेंसेशन महसूस करवाते हैं। हम रोजाना Electricity के साथ इंटरैक्ट करते हैं, चाहे वो करंट हो जो वायर्स और अप्लायंसेस में फ्लो करता है या डिवाइसेस जैसे रेडियो बैटरीज या कार बैटरीज में जनरेट होता हो। ये करंट्स नेगेटिवली और पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स के मूवमेंट के वजह से होता है। जैसे पानी ऊपर से नीचे फ्लो करता है या हीट एक हॉट ऑब्जेक्ट से कूलर ऑब्जेक्ट तक जाता है, वैसे ही Electric charge भी बिहेव करता है। पॉजिटिव चार्जेस का हायर इलेक्ट्रिक लेवल से लोअर इलेक्ट्रिक लेवल तक फ्लो करने का नेचुरल टेंडेंसी होता है। इलेक्ट्रिक लेवल्स जो ये डिफरेंस होता है वो Electric charges के मूवमेंट को डिटरमाइन करता है और इसी को हम Electrostatic potential कहते हैं। सोचिए एक वाटरफॉल की हाइट कैसे पानी को नीचे गिरने पर मजबूर करती है। अब सोचिए टेम्परेचर डिफरेंस को एक हॉट और कोल्ड ऑब्जेक्ट के बीच। इन दोनों में एक कॉमन डिफरेंस है। इसी तरह जब हम Electrical circuits की बात करते हैं तो दो पॉइंट्स के बीच potential difference होता है। ये डिफरेंस ही एनर्जी के फ्लो को ड्राइव करता है। एक एक्सपेरिमेंट ट्राई करते हैं। सबसे पहले कुछ कॉपर वायर्स लीजिए और उन्हें सर्किट बनाने के लिए जोड़िए, लेकिन नोटिस करिए कि कोई करंट नहीं फ्लो कर रहा है और बल्ब जल नहीं रहा। अब एक एक दशमलव पाँच वोल्ट्स Dry cell जोड़िए जो आप मार्केट में खरीद सकते हैं।
जैसे ही आप ये करते हैं, बल्ब जल उठता है, जो दिखाता है कि करंट अब फ्लो कर रहा है। ये इसलिए होता है क्योंकि Dry cell अपने दोनों एंड्स के बीच potential difference क्रिएट करता है। Electrons वायर के थ्रू Negative terminal से Positive terminal की तरफ मूव करना शुरू कर देते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब Electrons एक डायरेक्शन में फ्लो करते हैं, कन्वेंशनल करंट उसके अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करता है। आप अक्सर ये एरोज के थ्रू दिखाते हुए देखेंगे। अगर potential difference नहीं होता, जैसे पहले हमने सेल ऐड किया था, तो करंट नहीं होता। लेकिन जैसे ही आप potential difference अप्लाई करते हैं, करंट फ्लो होने लगता है। Potential difference को मेजर करने की यूनिट वोल्ट होती है और हम इसके बारे में अगले लेसन में डिटेल में पढ़ेंगे। अभी के लिए याद रखिए कि Electric current चार्ज्ड पार्टिकल्स के वायर में मूव करने के वजह से होता है। एक सेकंड में वायर से कितना इलेक्ट्रिकल चार्ज फ्लो होता है, उसे हम यूनिट करंट कहते हैं। एसआई सिस्टम में Electric current की यूनिट Ampere होती है, जो एक सेकंड में एक Coulomb चार्ज के फ्लो के बराबर होती है। Electric current एक स्केलर क्वांटिटी होती है। एक इलेक्ट्रिक सेल एक क्रूशियल डिवाइस होता है जो सर्किट में uniform flow of charges create करता है। आज के टाइम में काफी टाइप्स के इलेक्ट्रिक सेल्स अवेलेबल हैं, जो रिस्ट वॉचेस से लेकर सबमरीन्स तक में यूज होते हैं। एक कॉमन टाइप जो आप जानते होंगे वो है सोलर सेल। किसी भी इलेक्ट्रिक सेल का मेन पर्पस होता है अपने दोनों टर्मिनल्स के बीच कंस्टेंट potential difference मेंटेन करना। अब हम currently in use electric cells को डिटेल में देखेंगे। Dry cells वो एसेंशियल कंपोनेंट्स हैं जो हम रोज के डिवाइसेस जैसे रेडियोज, वॉल क्लॉक्स और टॉर्चेस में यूज करते हैं। Dry cells कई साइजेस में आते हैं जो स्पेसिफिक नीड्स के लिए बनाए जाते हैं। लेकिन आपने कभी सोचा है कि एक Dry cell कैसे बनता है? एक Dry cell के अंदर आपको एक सेंट्रल कार्बन रॉड मिलेगा जो Positive terminal का काम करता है। इसके आसपास Zinc chloride और अमोनियम क्लोराइड का मॉइस्ट पेस्ट होता है जो इलेक्ट्रोलाइट का काम करता है। सेल का आउटर केसिंग जो जिंक से बना होता है वो Negative terminal का काम करता है। सेंट्रल रॉड के आसपास मैंगनीज डाइऑक्साइड का मिक्सचर होता है जो रिएक्शन के दौरान प्रोड्यूस होने वाले हाइड्रोजन गैस को एब्जॉर्ब करता है। यह कॉम्पैक्ट डिजाइन एक steady flow of electric current को अलाउ करता है जो हमारे रोज के डिवाइसेस को रिलायबल और कन्वीनियंट तरीके से पावर देता है। Lead-acid cell एक सिंपल लेकिन फैसिनेटिंग प्रिंसिपल पर काम करता है। यह टाइप का सेल इलेक्ट्रिकली डिस्चार्ज होने के बाद रिचार्ज हो सकता है। इस सेल के अंदर दो की इलेक्ट्रोड्स होते हैं, एक लीड इलेक्ट्रोड और एक लीड ऑक्साइड इलेक्ट्रोड, जो दोनों डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड में इमर्स होते हैं। Lead oxide PbO2 electrode positive charge carry करता है, जबकि lead Pb electrode negative charge carry करता है। दोनों इलेक्ट्रोड्स के बीच potential difference लगभग दो वोल्ट्स होता है।
सेल के अंदर होने वाले केमिकल रिएक्शन से दोनों इलेक्ट्रोड्स पर Electric charge जनरेट होता है, जो Electric current को एक एक्सटर्नल लोड जैसे बल्ब के थ्रू फ्लो करने देता है और सर्किट कंप्लीट होता है। Lead acid cells large current provide करने के लिए मशहूर हैं और यह कार्स, ट्रक्स, मोटरसाइकिल्स और uninterrupted power supplies, UPS systems में यूज होते हैं। आजकल बहुत सारे पोर्टेबल गैजेट्स रिचार्ज होने की कन्वीनियंस के साथ आते हैं। एक कॉमन पावर सोर्स जो इन डिवाइसेस में यूज होता है वो है निकैड सेल, जो एक दशमलव दो वोल्ट्स का स्टेडी Potential difference देता है। इन सेल्स का खास फायदा यह है कि यह रिचार्ज होने के लायक होते हैं, इसलिए इन्हें बार बार रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं होती। एक Electric circuit में जब एक सेल होल्डर, एक Electric bulb और एक प्लग की को वायर्स के थ्रू कनेक्ट किया जाता है तो कुछ इंटरेस्टिंग होता है। जैसे ही एक Dry cell को होल्डर में रखा जाता है और प्लग की क्लोज किया जाता है, बल्ब जल उठता है। लेकिन इसका मतलब क्या है? यह दिखाता है कि सर्किट में Electric current flow हो रहा है जो बल्ब को ग्लो करने देता है। लेकिन जब सेल को रिमूव कर दिया जाता है, Current flow बंद हो जाता है और बल्ब बुझ जाता है। यह सिंपल प्रोसेस एक Electric circuit को डेमोन्स्ट्रेट करता है। एक सर्किट बेसिक रूप से एक लूप होता है जो इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स को एक साथ काम करने देता है। इस केस में सेल, वायर्स और बल्ब इस तरह कनेक्ट होते हैं कि जब सर्किट कंप्लीट होता है तब Electricity फ्लो करती है। आपने अपने घर में कुछ ऐसा देखा होगा। Electrical circuits हर जगह यूज होते हैं, लेकिन घर में सेल्स के बजाय हमें Electricity एक्सटर्नल पावर सोर्स से मिलती है। हम इस टॉपिक पर डिटेल में आने वाले लेसन्स में डिस्कस करेंगे। एक इलेक्ट्रिकल सर्किट में आपने देखा होगा कि अक्सर एक से ज्यादा इलेक्ट्रिक सेल्स कनेक्टेड होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक ट्रांजिस्टर रेडियो में आप दो या तीन Dry सेल्स को सीरीज में कनेक्टेड देखते हैं। सेल्स को इस तरह कनेक्ट करने का रीजन होता है हायर Potential difference ऑब्टेन करना, जो एक सिंगल सेल से पॉसिबल नहीं होता। जब यह सेल्स इस तरीके से कनेक्ट होते हैं तो ज्यादा Current flow करता है। इस सेटअप को बैटरी ऑफ सेल्स कहते हैं। सीरीज कनेक्शन में एक सेल का Positive terminal अगले सेल के Negative terminal से जोड़ दिया जाता है और यह पैटर्न कंटिन्यू होता है। अगर हर सेल का Potential difference एक वोल्ट है तो तीन सेल्स को सीरीज में जोड़ने पर टोटल Potential difference तीन वोल्ट्स होता है। चलिए अब Electric current के मैग्नेटिक इफेक्ट्स को एक सिंपल एक्सपेरिमेंट के थ्रू समझते हैं। एक यूज्ड अप मैच बॉक्स का इनसाइड ट्रे लीजिए और एक छोटी मैग्नेटिक नीडल अंदर रखिए। अब एक लॉन्ग कनेक्टिंग वायर को ट्रे के आसपास लपेट लीजिए। वायर के एंड्स को एक इलेक्ट्रिक सेल, प्लग की और बल्ब के साथ कनेक्ट करके Electric circuit कंप्लीट कीजिए। एक्सपेरिमेंट शुरू करने से पहले मैग्नेटिक नीडल की पोजीशन मार्क कर लीजिए। अब प्लग की को क्लोज करके नीडल पर नजर रखिए।
जैसे ही बल्ब जलता है, Current flow होता है। क्या आपने देखा कि मैग्नेटिक नीडल की पोजीशन शिफ्ट हुई? फिर जब प्लग की को ओपन किया तो Current रुक गया और नीडल वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर आ गई। हम इससे क्या कंक्लूड करते हैं? जब Electric current वायर के थ्रू फ्लो करता है तो एक Magnetic field क्रिएट होती है। इसे पहली बार Hans Christian Oersted ने ऑब्जर्व किया था कि इलेक्ट्रिक करंट्स अपने इर्द गिर्द मैग्नेटिक फील्ड्स जनरेट करते हैं। एक metre long flexible copper wire लीजिए जिसमें रेजिस्टिव कोटिंग हो और इसे एक लॉन्ग आयरन स्क्रू के आसपास टाइटली लपेट दीजिए। अब वायर के दोनों एंड्स को Electric circuit में एक इलेक्ट्रिक सेल के साथ कनेक्ट कीजिए। स्क्रू के पास दो से चार छोटी आयरन पिन्स या नेल्स रखिए। जब आप सर्किट क्लोज करते हैं और Current flow करता है तो पिन्स या नेल्स स्क्रू के टिप से चिपक जाती हैं। लेकिन जब आप Current रोक देते हैं, पिन्स गिर जाती हैं। यह क्यों होता है? जब Electric current वायर के थ्रू फ्लो करता है तो स्क्रू में Magnetism जनरेट होता है और स्क्रू एक मैग्नेट बन जाता है। लेकिन जैसे ही Current बंद होता है, Magnetism चला जाता है। इस कॉम्बिनेशन ऑफ वायर कॉइल और स्क्रू को इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। Strong magnetic fields generate electromagnets widely use होते हैं, जो साइंटिफिक रिसर्च के लिए काफ़ी क्रूशल होते हैं। आपने पहली बार इनके एप्लीकेशन सिक्स्थ स्टैंडर्ड में पढ़े होंगे। अब हम एक सिंपल Electric डोरबेल कैसे काम करता है, उसका क्लोजर लुक लेते हैं। अगर आप एक बेल जो काम नहीं कर रही है उसका आउटर कवर हटाकर देखेंगे तो आपको कुछ ऐसा नजर आएगा। एक बेल के अंदर एक इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है। एक कॉपर वायर को एक आयरन पीस के आसपास लपेटा जाता है और यह कॉइल एक इलेक्ट्रोमैग्नेट का काम करता है। इसके बगल में एक आयरन स्ट्रिप होती है जो एक स्ट्राइकर को होल्ड करती है। एक कॉन्टैक्ट स्क्रू भी होता है जो स्ट्रिप को टच करता है और इससे Electric circuit कंप्लीट होता है, जैसे डायग्राम में दिखाया गया है। जब सर्किट कंप्लीट होता है, Current कॉइल के थ्रू फ्लो करता है और कॉइल मैग्नेट बन जाता है। यह मैग्नेट आयरन स्ट्रिप को अपनी तरफ खींचता है और स्ट्राइकर गोंग को हिट करता है, जिससे आवाज निकलती है। लेकिन साथ ही कॉन्टैक्ट स्क्रू और स्ट्रिप का कनेक्शन टूट जाता है और Current रुक जाता है। जैसे ही Current रुकता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट अपना मैग्नेटिक पुल खो देता है और आयरन स्ट्रिप वापस स्क्रू को टच करती है। फिर से Current flow करने लगता है। यह साइकिल रैपिडली रिपीट होती है, जिससे बेल कंटिन्यूअसली बजती रहती है। तो यह चैप्टर यहीं खत्म होता है। हमने इस लेसन के क्वेश्चन आंसर्स वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं। अगला लेसन देखने के लिए Arrowmite चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए। धन्यवाद।